हाई मैं पशान आप सभी के अपने YouTube चैनल Equity to Community पे स्वागत करता हूँ तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि Options Trading में आप Strike Price का Selection कैसे करें How to Select Strike Price in Options Trading अगर आप Options में Trade करते हैं तो आपको आइडिया होगा है कि Options Trading में Strike Price का Selection कितना Important और Crucial Phase होता है अगर आपने सही Strike Price का Selection नहीं किया है तो Market आपके Favor में जाने के बापजूद भी आपको छोटा सा Negligible Amount of Profit होगा यानि तो आपको Profit नहीं भी हो सकता है इसलिए Strike Price का Selection बहुत जरूरी है और मैं आपको इस वीडियो में Life Market में बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप एकदम Perfect और सही Strike Price का Selection करोगे और मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आपको Monthly Options में जाना है या फिर Weekly Options में जाना है कौन जादा Prefer करना और कब Prefer करना वो सब कुछ में भी Idea एकदम Clear Cut आने वाला है तो अगर आप Options में ट्रेडिंग करते हो तो इस वीडियो में आप लाश्ट तक बने रहो क्योंकि यहाँ पे हम Live Market Analysis करने जा रहे और यहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा जो कि आपको Live Trading में बहुत जादा हेल्प करने वाला तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे हम तीन लाइन ड्रोग किया है Green, Blue और Red Green हमारा Support Line है तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसको Support Line ड्रोग कर देते हैं देख सकते हैं हमने Support Line ड्रोग किया है और Support Line हमने किस basis पे लिया है वो मैं आपको आगे बताऊंगा लेकिन जो green color का line है वो हमारा support line है उपर में जो red color का line है वो हमारा resistance line है और वो आपका 17,800 का level है जो की resistance के रूप में काम करेगा और इसको हमने क्यों resistance line लिया है वो मैं आपको आगे option chain पे ले जाके बताऊंगा अभी आपको सिर्फ ये setup तयार करना है market open होने के 15 मिनट के अंदर ही और नीची आप time देख सकते हैं 9.28 AM हो रहा है तो ये सब आपको पहले से setup कर लेना है उसकी बाद जो blue color का line हमारा make or break level है चले इसको भी हम यहाँ पे draw करना चाहेंगे यहाँ पे देख सकते हैं हमने निफ्टी के 5 मिनट के चार्ट को लिया और time हो रहा है 9.32 AM यहनी market open हुए जस्ट 15 से 17 मिनट हुआ है और यहाँ पे हमने एक support level develop किया है support level हमारा है 17,600 इसको हमने क्यों support level लिया है वो मैं आपको आगे explain करूँगा जब हम option chain पे आएंगे हमारा make or break level है 17,700 और हमारा resistance level है 17,800 इन सब वो क्यों हमने support, make or break और resistance level लिया है वो मैं आपको आगे समझाओगा तो market अगर हमारा support level के पास आता है तिहां पे हम buy करने के बारे में सोचेंगे make or break level का importance क्या है अगर market इस level को break किया तो आपका उपर 17,800 के level तक जाता हुआ दिखेगा अगर इस level को break नहीं किया तो वापस से आपका यहां से नीचे की तरब 17,600 के level पे लोट सकता है तो इसलिए 17,700 make or break level है यह level break हुआ तो market यहां से 100 point और उपर जाएगा नहीं break हुआ तो वापस से 17,600 के level पे आएगा तो यहां पे हमने trade setup तयार कर लिया और यह हमने किस basis पे तयार किया है सबसपहले यह आपको समझना है उसके बाद हम strike price के selection पहेंगे सबसपहले आपको अपना trade setup तयार करना है trade setup आप तयार कर लेंगे फिर आपको strike price का selection बहुत आसानी से सीखने को मिल जाएगा तो चलिए option chain पे चलते हैं और सीखते हैं कि यह सब हमने कैसे trade setup तयार किया है तो यहां पे देख सकते हैं option chain पे आगे nifty अभी 17,600 के level पे आपको लगभग 19,000,000 के करीब put riders दिखेंगे और यहां पे लगभग आपको 9,000,000 के करीब call riders दिखेंगे मतलब 17,600 के level एक important support की रूप में काम कर रहा है इसलिए हमने 17,600 के level को support की रूप में tweet किया 17,700 के level पे आते हैं यहां पे अगर आप देखेंगे लगभग आपको 29,000,000 के करीब put riders दिखेंगे इसलिए हमने 17,700 के level को make or break level लिया और 17,800 resistance group में काम कर रहा है क्योंकि यहां पे लगभग 48,000,000 के करीब यहां पे आपको call riders है और इस level पे देखें लगभग आपको 24,000,000 करीब put riders है इसलिए 7,800 resistance level है 17,700 make or break level है और 17,600 support level है क्यों हमने लिया? option chain पे आपको एकदम clear cut समझ में आ गिया होगा यहां पे हम वापस से technical chart पे आ गए टाइम होड़ा है 9.37 a.m अब यहां पे हमारा सारा trade setup तयार है अगर nifty 17,600 के level पे आता है तो यहां पे हम क्या करेंगे? यहां पे हम buy करेंगे SL यहां पे रखेंगे 17,550 का यहां पे हमारा entry point हो जाएगा SL और target पे सारा कुछ well define हो गया दूसरा जगा एक और जगा हम buy कर सकते हैं अगर market 17,700 के level को break करके उपर निकला यही से तो यहां पे भी हम buy कर सकते हैं यहां इंट्री ले सकते हैं 17,700 के उपर फिर हमारा stop loss क्या होगा 17,650 हमारा stop loss होगा और target price होगा यहां पे हमारा 17,800 दो जगा हम buy कर सकते हैं 17,700 के उपर नहीं तो 17,600 के करीब और सारा जगा हमारा पूरा entry setup तयार है किस basis पे तयार किया यही आपको clicker समझ में आ गया होगा सबसे पहले आपको यह तयार करना उसके बार आपको decide करना है कि अब हमें कौन सा call और put options buy करना और sell कब करना sell वाला हमने miss कर दिया था अगर support level break किया यहनी 17,600 के level को break करके अगर nifty नीची आया तो यहां पे हम sell करेंगे otherwise हमें sell set की तरफ जाने के बारे में सोचना भी नहीं है तो यहां पे हम वापस एक बार और options जिन पर आना चाहेंगे और यहां पे हमने positions के बारे में देखते है कि क्या है 17,600 वाकई strong support level है या नहीं है 17,600 के level पर देखें तो लगबग आपको put writers increase हुए 20 लाग करी put writers है और 9 लाग के करीब call writers मतलब यह strong support level है हमें डरने वाली कोई बात नहीं है वापस से हम चार्ट पे आना चाहेंगे तो यहां पे हम वापस से चार्ट पे आगे 9.50 एम होड़ा हम इंतियार करें market मेरे buying zone में आएगा तब आई करेंगे तब नहीं तो 7600 करीब आएगा तब buy करेंगे तो मिलते हैं कुछ दिर बात अगर market मेरे buying zone में आता है तो अब देखिए timing होगा 10.19 एम और market ने हमारे support level पे आया है यह निए इसने 17600 के level को touch किया यहां पे हम क्या करेंगे buy करेंगे यहां पे हमारा buy call active हो गया stop loss होगा 17,550 का और target price होगा यहां पे पहला 17,700 इसको break किया तो दूसरे target या फिर वापस से entry लेके हम 17,800 के level के लिए भी जा सकते हैं यहां पे हमारा सारा setup तयार है अब यहां पे हमें options में क्या trade लेना और कौन से call options को buy करना अब यहां पे हम add the money call options के पीठे जाना चाहेंगे यहां पे 17,600 के call options को ही buy करना चाहेंगे क्यों? वो मैं आपको आगे बताऊंगा वापक से option chain पे ले जाके लेकिन यहां पे मुझे 17,600 वाला call options ही buy करना और उसको यहां पे हम add कर लेते हैं 17,600 वाले call options को यहां पे nifty में हम 17,600 के call options को add कर रहे हैं देख सकते हैं इसको हमने add कर लिया, chart open कर लिया और यह भी आपका 3,30 के करीब trade कर रहा है और यहां पे हम monthly call options पे जा रहे हम weekly call options पे नहीं जा रहे monthly call options पे भी क्यों जा रहे हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा लेकिन यहां पे हम call options जो buy करना प्रिफर करेंगे monthly करेंगे तो region है, वो सब मैं आपको आगे explain करूँगा तो आपको यहां पे यह भी idea मिल जाएगा कि आपको कब weekly के लिए जाना, कब month 3 के लिए जाना यहां पे सब कुछ clear कर देते हैं, देख सकते हैं वापस से हम spot price पे आगे market अभी आपका 17,600 के level पे ही trade कर रहा यहनि जिस price पे buying के उसी करीब trade कर रहा और यहां पे हम options पे आना चाहेंगे देख सकते हैं, options में अभी यह आपका 340 के level के करीब trade कर रहा यह आपका monthly options है और यहां पे हमे 335 के करीब यहां पे entry लेना है, क्योंकि जब हम इस options को open किये थे, इसी price पे trade कर रहा था तो हम इसी करीब buy करने कोशिस करेंगे और यहां पे आएगा भी, तो यहां पे हम monthly पे क्यों जा रहे हैं, monthly पे इसलिए जा रहे हैं क्योंकि यहां पे time decay बहुत slow होता है आपके पास यहां पे 30 days होता है time decay का यह नहीं, यह अप्रेल month के last day, यह options 0 होगा otm या फिर atm weekly की बात करें तो आपको 7 days में options premium बहुत ज़्यादा decay होता है सारा का सारा time value खत्म होता है तो weekly में premium decay बहुत ज़्यादा होता है इसलिए हम weekly में buy करना prefer नहीं करेंगे, अगर आप options buy कर रहे हैं, और 15 के date से पहले buy कर रहे हैं, तो आप monthly buy करना prefer करो, और अगर आप 15 के बात buy कर रहे हैं, तो weekly buy करो, monthly buy करो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है और अगर आप options sell करते हो, तो आप यहाँ पे weekly बात sell करना prefer करो sell करते हो, तो weekly के लिए जाओ, weekly में sell करो और buy करते हो, तो monthly buy करो यह भी आपको समझना है कि कब monthly जाना और कब weekly जाना है, तो आपको idea मिल गया कि यहाँ पे हमने क्यों monthly buy किया क्योंकि premium decay बहुत कम देखने मिलेगा, और यहाँ पे मुझे at least 4-5 point additional मिलेगा, अगर हम monthly पे जाते हैं, तो weekly पे जाएंगे, तो हमें 3-4 point कम मिलेगा, क्योंकि premium decay वहाँ पे fast होता है, इसलिए यहाँ पे हम extra benefit के लिए जाएंगे अब वह आपस से हम spot पे आगए, हमने options को buy कर लिया और क्यों buy किया, उसके लिए हम इसके बाद option chain पे आएंगे, फिर मैं आपको explain करोगा, सब पहले मैंने आपको explain कर दिया कि क्यों यहाँ पे हमने monthly call options को buy किया है, और हमने 17,600 की call options को buy किया देख सकते हैं, अभी उसी price करीब trade कर रहा है, तो चलते हैं अब option chain पे और समझते हैं कि हमने 17,600 के call options को क्यों buy किया यहाँ पे हमने at the money call options को क्यों buy करना prefer किया है देखिए हम option chain पे आगए nifty अभी आपका 17,600 करीब trade कर, in the money अगर आप call options पे देखो, यहाँ पे delta आपको देखने को मिलेगा 0.54, अब देख सकते हो delta यहाँ पे 0.54, 0.55 है delta का क्या मतलब है, 0.55 delta का मतलब है, कि अगर nifty spot में 100 point का move दिखाता है तो 17,600 का जो call options है वो हमें लगबख 55 point का move दिखाएगा, तो nifty में हम कितने target के लिए जा रहे हैं, 100 point के target के लिए जा रहे हैं, तो options से मुझे कितना target पैस के लिए जाना परेगा, 50 से 55 point का target पैस के लिए जाना परेगा और at the money call options में हम इसलिए prefer करें क्योंकि OTM पे जाएंगे यह delta कम होता जाएगा in the money पे जाएंगे तो delta जादा होगा in the money पे इसलिए नहीं जाएंगे क्योंकि वहाँ पे हमें premium भी जादा मिलता है और अगर market मेरे against गया तो नुकसान भी जादा होगा तो हम एक average range लेके चलते हैं इसलिए add the money को हम जादा prefer करें और वो भी monthly वाला क्योंकि वहाँ पे delta आपको half मिलेगा यानि spot में जितना move करेगा उसका आधा options में move करता हुआ यहाँ पे दिखेगा तो options में हम 55 point के target price के लिए जाएंगे तो आपको यहाँ पे समझ में आ गया कि strike price का selection कैसे करना अगर 15 के बाद का date होता आज 8 April है 15 के बाद का date होता तो यहाँ पे हम weekly पे भी जा सकते थे लेकिन 15 से पहले इसलिए हम monthly पे जाएंगे और यहाँ पे हम at the money पे जा रहें क्योंकि यहाँ पे हमें average point चाहिए था premium भी कम मिले और हमें profit भी ज्यादा मिले इसलिए हम at the money पे गये हैं तो चलिए वापस से अब हम options पे आते हैं और देख सकते हमने 17-600 call options पे आये monthly वाले और अभी आपका 334 करीब trade करें यानि हमारा buying range सा 335 वहाँ पे आ गया यहाँ पे हमारा entry point बन गया है अब हमारा target page क्या होगा हमने देखा है कि 100 point के move पे यह हमें 55 point देगा तिहां से अगर आप 55 point देखें तो लगबग 390 करीब होता है 390 सूपर हमारा target page रहेगा और stop loss spot में हमने 50 point का रखा तिहां पे 25 point का रखना परेगा यहां पे हमारा होगा लगबग 310 का 310 का SL, 390 का target price entry point जो हमारा था वो लगबग 335 का था तिहां पे हमारा options में भी सारा कुछ clear है 335 पे हमने entry लिया 390 का target price, stop loss 310 का और आप चाहो तो stop loss spot के basis पे भी रख सकते हो तो चलिए अब हम आपसे कुछ दिर बाद मिलते है जब market हमारा आइदर stop loss hit करता है या फिर target price hit करता है देखिए अभी time हो रहा 10.58 एम और market आपका 17,000, 670 के price पे trade कर रहा यहनि हमारे buying level से काफी उपर trade कर रहा तो हम देखते हैं कि 17600 का call options का क्या हाल है पर वहाँ से लगबग यह 35 point उपर trade कर रहा यहनि हमें 35 point का profit मिल गया लेकिन market आपको इतनी आसानी से profit बनाने नहीं देगा आपको यहाँ पर डराएगा धमकाएगा आपको निकलने पर मजबूर करेगा आप अपना patience lose कर दोगे और ultimately आप जो profit बन सकता था वो profit नहीं ले पाओगे और loss में market से exit करोगे तो आपको वही phase को avoid करना और आप market में वो phase आने वाला क्योंकि candle में strength थोड़ा सा कम दिख रहा है तो market में बहुत सारी लोग यहाँ पर entry अलवेडी कर चुके हैं क्योंकि बहुत सारे लोग पता है कि इसके बाद market उपर जाएगा इसलिए market off-load करेगा बहुत सारे लोगों कि यहाँ पर बाहर निकालेगा और इसके बाद जो लोग पेसेंस के साथ बने रहेंगे उनको reward करेगा तो ऐसा उमीद है spot के price पर अगर आप देखो तो market आपका red candle यहाँ पर बनाना start कर दिया यहीं red candle बना start हो गया उसके बाद market आपका एक range पकरेगा यहीं तो थोड़ा बूर्ट नीचे आके फिर इस level करीब आ सकता और यहाँ से वापस से bounce back दिखा सकता है इसलिए आपको यहाँ पर घबडाना नहीं है यही phase है जिससे आपको overcome करना जिससे आपको सीखना है और इस phase में अगर आप सीख गए तो आप आगे भी पैसा बनाना सीख जाओगे तो चली आप से मिलते हैं कुछ दिर बाद जब market अपना target price हीट करेगा फिर इस phase में क्या move हुआ उसको भी हम वहीं पर analyze करेंगे वहीं पर समझेंगे और यहाँ पर आपको time ध्यान रखना time हो रहा 11.02 AM यहाँ पर देखिए market आपका लगभग 17,700 लेवल पर आगया यहनि हमारा target price almost hit होई गया तो हमें इस phase को समझना जहाँ पर बहुत सारे लोगों को डराया होगा देख सकते हैं यहाँ पर rate candle form किया है और बहुत सारे लोग यहाँ पर डर के market से निकल गए होगे लेकिन market आपका ऊपर की तरफ निकला है और ultimately आपको reward किया है और जो लोग यहाँ पर patience के साथ बने होगे और stop loss हमने पहले ही define कर लिया था तो stop loss साथ बने होगे उनको market ने reward किया और जो लोग डर गए होगे 620 पर आगे है market 600 पर आएगा तो हम इससे पहले ही निकल लेते हैं या थोड़ा भूद profit बुक कर लेते हैं उन लोग को थोड़ा profit हुआ होगा और जो लोग patients के साथ बने होगे उनको यहाँ पर market ने reward किया होगा तो चलिए हम देखते हैं कि हमारे options का premium का क्या हाल है यहाँ पर आप देख सकते हैं 17600 call options को हमारा जो target price था 390 उससे उपर आ गया यहाँ पर हम अपना profit बुक करके निकलना चाहेंगे और देखिए इस phase में भी इसने बहुत डराया है लोगों को और जो लोग buy किये होंगे हमारे buying price के करीब ही आया लेकिन हमारा stop loss नीचे था stop loss को इसने hit नहीं किया तो इस phase से आपको सीखना और यही phase में आपको अपना patience से काम लेना उसके बाद जो लोग इस phase में बने रहे होंगे market से नहीं निकले होंगे उनको market ने reward किया और उनको लगवग यहाँ पर 50 point का profit मिला भी है और आप चाहो तो यहाँ पर 400 के level के लिए भी wait कर सकते हो क्योंकि यहाँ से उमीद है कि 4-5 point का और upside move दिखा के यह 400 के level को touch करेगा यहाँ पर हमने 3-35 के level पर buy किया है तो यहाँ अलवेडिये मुझे यहाँ पर इसने 60 point का profit दे दिया और चाहो तो 5 point का profit और दे सकते हैं यहाँ लगवग 65 point का profit आप यहाँ से निकाल सकते हो हमने target रखा था 50-55 point का जो कि उससे ज़्यादा है मुझे यहाँ पर मिल गया तो हम 60 point लेके भी निकलना चाहेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो volume भी अच्छा खासा है तो इस तरीके से आप strike price का selection करके market में trade कर सकते हो और इतना reward मुझे क्यों मिला क्योंकि मैंने सही strike price का selection किया है तो इस तरीके से आप options में सारा कुछ trade setup करके सही strike price select करके इसी तरीके से आप profit बना सकते हो बस market में जो एक phase आता है जहाँ पर market range bound होता है जहाँ पर market आपको डराता है वो phase से आपको overcome करना है और वो धीर धीर experience के साथ आएगा अभी सिर्फ एक वीडियो देखने से नहीं आएगा market में जितना experience gain करोगे वो फाइदा करेगा हमारा वीडियो में भी आपको help मिलेगा लेकिन market के experience ज़्यादा काम करेगा इसलिए आपको market में experience gain करते रहना और जिस दिन उस phase में आप market में ठीके रहा गया वही phase आपको profit बना के देगा और देखिए बात करते करते हैं इसने 400 के level को भी touch कर दिया यानि जिस level के लिए हम जा रहे थे वो level अल्वेड़ी आ गया यानि इसने 65 point का profit यहाँ पे हमें already दे दिया है तो यहाँ पे आपको एक चीज option chain में समझना है और वो बहुत crucial है अगर आप 17,700 के level पे देखो तो यहाँ पे आपको लगबग 35,000,000 के करीब put waiters दिखेंगे और इधर 46,000,000 के करीब आपको call waiters दिखेंगे तो यहाँ पे देखने से लग रहा है कि 17,700 का level break नहीं होगा लेकिन market already इसको break कर दिया और 17,750 के level पे आ गिया जो हमारा make or break level था उसके उपर आ गिया यहाँ से market आपका 100 point और उपर की तरफ जा सकता है तो call की तरफ जादा प्टीमें होने की बापजोद भी market उपर क्यों गिया क्योंकि आज RBI का monetary policy था आप याद कर लो 8 April 2022 को RBI का monetary policy था और वही रीजन है कि market उपर की तरफ गया monetary policy हम लोग उमीद कर रहे थे no bad news is a good news for the market और वहाँ से कुछ भी बुरी खबर नहीं आया इसलिए market का वहाँ से positive sentiment आया और जब इस तरह का news रहता है तो market options के data को respect नहीं करता news को respect करते हुए उसके according behave करता इसलिए आज के दिन अगर call की तरफ जादा premium होने की बापजोद भी इस level को break करते हैं तो आपको surprise नहीं होना क्योंकि ये news के प्रती जादा react कर रहा news को लेके जादा react कर रहा data को उतना वो serious नहीं ले रहा इसलिए जब कोई बड़ा news हो या event हो तो आपको data पे उतना जादा focus नहीं करना परेगा news के sentiment पे आपको चलना परेगा वही आपको आगे help करने वाला है और यहाँ पे हम spot के price पे आगे हैं देख सकते हैं 12 बज के 8 मिनट हुआ है अगर ये 10 से 15 मिनट और इसके उपर टिक गिया 3700 उपर तो ये आपका 37800 के करीब जाता हुआ दिख सकता और हम अपना profit book कर चुके हैं तो इसलिए वीडियो को हम यहीं पर close कर रहे हैं तो आप मुझे comment करके बताना कि market 3800 के level पर गया है या फिर नहीं गया है तो उमीद करते हैं कि आपको हमारा ये analysis वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को like करके encourage कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो और भी हम live market में आपके सामने लाते रहेंगे और वीडियो पसंद आया तो प्लीज चैनल को subscribe कीजिए मिलते हैं next वीडियो में जैहिं